नमोस्तु महाराज जी। मेरा नाम ममता जैन है। मेरी शंका ये है कि आ, कुछ लोग मंदिर के अंदर पर्स ले जाते हैं, बेल्ट ले जाते हैं आ, या मोजे पहन कर जाते हैं, ये उचित है या अनुचित है? ये शंका का समाधान करें। नमोस्तु महाराज जी।
मंदिर जी की पवित्रता हमें सदा बनाए रखना चाहिए। जितनी शुद्धता और जितनी पवित्रता होगी तो वहाँ की जो वर्गणाएँ हैं, वहाँ की जो ऊर्जा है, वहाँ की जो शक्ति है, हमारे जीवन में परिवर्तन लाएगी। यदि हम वहाँ पर अपवित्रता फैलाएंगे, जैसे कि चमड़े के जूते, बेल्ट, पर्स लेकर के मंदिर में चले जाएं और मुंह गंदा जिसमें गुटखा आदि खा रहे हों उसको अशुद्ध मुंह के साथ जाएं, या अशुद्ध शरीर बिना स्नान के मंदिर जाएं, या फिर जूते चप्पल आदि पहन के जो उसमें मोजे रहते हैं, अपन मोजे पहनते हैं, जूते चप्पल से संपर्क होता है, पसीना निकलता है और उसमें बहुत सारे सूक्ष्म जीव पैदा हो जाते हैं, तो उनकी हिंसा होती है और उसके साथ साथ ही उसमें स्मेल आती है। कितने ही वहाँ पर दर्शनार्थियों के भाव बिगड़ते हैं, वो बढ़िया मन से स्वाध्याय कर रहे हैं, मंत्र का जाप कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं और आप वो स्मेल लेकर के मोजे के गए तो लोगों के भाव बिगड़ते हैं। इस प्रकार से हमें मंदिर की जितनी ही शुद्धता रखेंगे, आचार्यों ने कहा है शुद्धता से ही चमत्कार होते हैं, आशय पैदा होता है। आशय हमारे भावों में होता है, भावों से हमारे फिर कर्मों की निर्जरा होती है, पुण्य की वृद्धि होती है, पाप का क्षय होता है, सारे रास्ते खुलते हैं, संसार के सुख के और मोक्ष के सुख के रास्ते खुलते हैं। तो ऐसा जो पवित्र स्थान होता है, मंदिर सबसे ज़्यादा पवित्र स्थान होता है। ऐसे स्थान में हमें स्नान करके, कुल्ला करके, साफ सुथरे कपड़े पहन करके, शुद्ध वस्त्रों को पहन करके, भावों को शुद्ध करते हुए, नंगे पैर और पैरों को भी धो करके मंदिर में शुद्ध भावों से वहाँ प्रवेश करें। जितनी आप पवित्रता रखोगे, देखो हमारी ड्रेस का प्रभाव देखो, हम स्कूल में ड्रेस पहन के जाते हैं तो पढ़ने का भाव लगता है। यदि हम मंदिर की ड्रेस शुद्ध रखेंगे तो वहाँ पर हमें पूजा पाठ करने का भाव पैदा होगा, आराधना करने का भाव पैदा होगा। इसलिए देवी देवताओं का वही आगमन होता है जहाँ पर शुद्धता रहती है।
सुनते हैं ना, इस मंदिर में चमत्कार है, इस मंदिर में अस्य होता है, देवी देवता रात को आकर के पूजा करते हैं, घुंघरू की आवाज़ आती है, ढोलक की आवाज़ आती है, ये सब क्या है, क्यों आते हैं? वहाँ की जितनी पवित्रता होगी तो वो सबको खींचेगी, आकर्षण का केंद्र बनता है। जगह, स्थान, क्षेत्र, प्रतिमा, ये सब आकर्षण के स्थान बनते हैं। लेकिन वो कब? जब वहाँ का एक एक कण जो है पवित्र है। सम्मेद शिखर कितना पावन है, हमारा मन करता है जाने का भाव रखता है। इसलिए इस बात का ध्यान रखें, मंदिर में कोई बेल्ट, कोई पर्स और इस प्रकार से कोई मोजे आदि पहन के न जाएं, पवित्रता शुद्धता को बनाए रखें।
नमोस्तु महाराज जी, मेरा नाम मंजू है। मेरा शंका ये है कि पुण्य के बल से अरहंत बनते हैं, तो क्या हमें भी पुण्य करना चाहिए?
पुण्य का फल अरहंत दशा, बिल्कुल सही बात है। और ऐसी बात आचार्य भगवान कुंदकुंद स्वामी ने प्रवचन सार में भी कहा है, पुण्य फला अरहंता, पुण्य का फल अरहंत। अरहंत मतलब तीर्थंकर अवस्था। तीर्थंकर अवस्था यहाँ पुण्य का फल क्यों बोला गया? तीर्थंकर का समोषण लगता है, panchkalyanak से संपन्न होते हैं, तो ये पांचों कल्याणक बिना पुण्य के उदय से प्राप्त नहीं हो सकते। जिस जीव ने पूर्व भव में तीर्थंकर प्रगति का बंध बांधा हो, उस जीव के ये पांच कल्याणक संपन्न होते हैं। और इन पांच कल्याणक जो है महापुण्य का फल है, इसलिए पुण्य का फल अरहंत बताया। लेकिन ये हुआ बाह्य, लेकिन भाव अरहंत, भावों से जो अरहंत पना है वो पुण्य का फल नहीं, वो हमारे पुरुषार्थ का फल है, वर्तमान के शुद्ध उपयोग का फल है। यदि शुद्ध उपयोग ना हो तो क्या कोई जीव अरहंत बन सकता है? क्या कोई केवल ज्ञान को प्राप्त कर सकता है? फिर तो जीव के पुरुषार्थ की हीनता हो जाएगी। तो वर्तमान में जीव का शुद्ध उपयोग का पुरुषार्थ, ये उसका फल अरहंत दशा है, भाव अरहंत दशा है। और बहिरंग में जो समोशरण आदि की, विभूति आदि की प्राप्ति, स्वभाव की प्राप्ति, देव देवताओं का आकर के नमस्कार करना, गुणगान करना, ये सब की जो प्राप्ति है वो हमारे पुण्य प्रगति का फल। तो पुण्य प्रगति का फल और भावों का फल दोनों मिलकर ही एक अरहंत दशा की प्राप्ति हुआ करती है। इस बात को ध्यान रखना। इसलिए हमें नियम से अपने भावों को भी शुद्ध रखिए, वर्तमान में पुरुषार्थ भी कीजिए, व्रत नियम आदि के लिए, आचरण के लिए, और पुण्य का बंध भी कीजिए भक्ति आदि के माध्यम से। देव शास्त्र गुरु पर जब हम अनुराग रखते हैं तो उससे हमें पुण्य की प्राप्ति होती है, पुण्य के फलों की प्राप्ति होती है और भावों में शुद्धि आती है। तो बैठे हुए सत्ता में जो कर्म है वो क्षय को प्राप्त होते हैं, निर्जीर्ण होते हैं, जीर्ण क्षीण होते हैं और हमारे लिए अच्छे साधन मोक्ष मार्ग के मिला करते हैं, अच्छी गतियां मिलती हैं और परंपरा से मोक्ष की प्राप्ति भी होती है। इसलिए पुण्य हमारे जीवन में आवश्यक है, भावों से भी और क्रियाओं से भी।
हाँ आचार्य श्री नमोस्तु।
अब मेरा शंका ये है कि काल लब्धि आने पर ही मोक्ष होगा या हमें उसके लिए पुरुषार्थ करना पड़ेगा।
काल लब्धि और पुरुषार्थ, देखिए इन सभी के संयोग से जीव को उपलब्धि की प्राप्ति होती है। किसी कार्य में काल लब्धि भी लगती है, पुरुषार्थ भी लगता है, भाग्य भी लगता है, निमित्त भी मिलते हैं, सौ योग्यता की अपने अंदर प्रकटता भी होती है और स्वभाव भी मिलता है। स्वभाव, नित्य उपादान, होनहारता, भव्यता, ये सब जो है हमारे जीवन में परम आवश्यक होते हैं। लेकिन कोई एक को ही पकड़ के बैठता है कि काल लब्धि मात्र से ही मेरा कल्याण होगा, तो ये गलत है। गौतम स्वामी वहाँ भगवान से पूछा गया कि भगवान की वाणी क्यों नहीं खिरी, तो बोले कि गौतम का अभाव, काल लब्धि नहीं थी तो गौतम नहीं मिले। ठीक है, वहाँ एक जवाब दिया गया, वो एक प्रश्न का आंसर दिया, मात्र काल लब्धि ही मात्र कार्य कार्य करेगी ऐसा नहीं है। काल लब्धि के सहारे रहेंगे तो फिर हम तो काल के भरोसे बैठे रहे, जब समय आएगा तब कल्याण हो जाएगा, तब वैराग हो जाएगा, मुनि बन जाएंगे, मोक्ष चले जाएंगे। फिर हमें वर्तमान में व्रत की, नियम की, महाव्रतों की, आचरण की, संयम की, क्षमता की कोई ज़रूरत ही नहीं है। खान पान कुछ भी खाओ पियो, भक्ष अभक्ष, कोई चिंता की बात ही नहीं है। काल लब्धि आएगी तो छूट जाएगा, ऐसा नहीं है। पंडित टोडरमल जी ने कहा काल लब्धि कुछ हो ही नहीं, जिस समय जो कार्य हो जाए वही काल लब्धि कहलाती है। सच बात है, जिस समय जो कार्य जिस समय जिसके निमित्त से जैसा होना है और हो जाता है, और कार्य हुआ तो काल लब्धि हो गई। हम तो कहेंगे पुरुषार्थ करो और जिस समय पुरुषार्थ करोगे वही आपकी काल लब्धि हो जाएगी। आप मुनि बनने का पुरुषार्थ करो, महाव्रतों को धारण करने का पुरुषार्थ करो, मोक्ष मार्ग में चलने का पुरुषार्थ करो, आचरण के लिए पुरुषार्थ करो, वही आपकी काल लब्धि होगी। कार्य सिद्धि काल लब्धि होगी। जब तक कार्य की सिद्धि नहीं हुई तो काल लब्धि नहीं हुई। तो इस प्रकार से हम जो है एकमात्र काल लब्धि के भरोसे बैठे रहें कि जब होगा चौथा काल, जब मिलेंगे अरहंत, जब मिलेंगे तीर्थंकर, तब देखेंगे, अभी तो कुछ नहीं है, पंचम काल है, कहाँ मोक्ष है, कहाँ मुनि है, ये सब बातों को लेकर के लोग भ्रमित हैं, दिग्भ्रमित हैं, मिथ्या मार्ग में, खोटे मार्ग में चल रहे हैं। इसलिए इस बात का ध्यान रखें, पुरुषार्थ, भाग, काल सबको लेकर के आप चलें तो आपके जीवन में सम्यक उपलब्धि होगी।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।